हेलो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम कक्षा आठवीं गणित के जो अध्याय दो को हल करेंगे। इसमें हमें अध्याय दो से हल करना, अध्याय एक को हमने हल कर लिया। यदि आपने वह वीडियो नहीं देखी है तो आप चैनल की प्लेलिस्ट में जाएँ और पहले उसको हल करें। इस वीडियो में हम आपको अध्याय दो हल कराएँगे। तो देखिए अध्याय दो में क्या दिया है। अध्याय दो में सबसे पहले दिया गया है एक चर वाले रैखिक समीकरण। अध्याय दो में क्या है, हम किसको पढ़ेंगे, एक चर वाले रैखिक समीकरणों को। तो देखिए एक चर वाले रैखिक समीकरण क्या कहलाते हैं। एक चर वाले रैखिक ऐसे समीकरण होते हैं जिनमें एक चर हो, चर कैसा हो, कितने चर हो, उसमें एक चर। अब देखो चर क्या कहलाते हैं, चर हैं जो, इन्हें हम अंग्रेजी के, अंग्रेजी वर्णमाला के अक्षर X Y X Y Z या फिर एल एम एन से इन्हें प्रदर्शित करते हैं। तो एक चर वाले समीकरण कौन कहलाते हैं, जिनमें चर की घात एक हो। अब जैसे एक एग्जाम्पल देख लें, जैसे ए दिया है पाँच एक्स, पाँच एक्स में देखो कितने चर हैं, इसमें एक चर, एक्स अकेला है, एक्स यानी क्या है, यह चर है, तो पाँच एक्स इसमें एक चर है, इसलिए यह एक रैखिक समीकरण है। दूसरा में देखो इसमें भी चर की संख्या कितनी, एक, यहाँ पर जो तीन है यह क्या है, अचर है, चर क्या है इसमें एक्स, एक्स है जो चर है और संख्या कितनी इनकी एक है, इसलिए ये एक चर वाले समीकरण। लेकिन इसमें है जो दो चर हैं, दो एक्स वाई धन पाँच, इसमें चरों की संख्या कितनी है, दो एक्स है और एक वाई है, तो यह दो ही चर है। फिर यहाँ पर अनेक चर दिए गए हैं, हमें किसको पढ़ना है, एक चर वाले में, यानी जिनमें एक चर हो, तो उन उनको हम इस चैप्टर में देखेंगे। आपको जो समीकरण जब हल करते हैं तो उसमें एक चिन्ह मिलता होगा, बराबर का चिन्ह, जिसे हम समता का चिन्ह कहा जाता है। यहाँ पर देखिए ये है जो बराबर का चिन्ह है, इसको क्या कहते हैं, समता का चिन्ह। अब इस समता का चिन्ह होता है जिसमें क्या होता है, जो इस चिन्ह की इस तरह वाली संख्या होती है वह यानी बायां पक्ष है जो वह दायां पक्ष के बराबर होगा। यह चिन्ह क्या प्रदर्शित करता है हमें कि जो बायां पक्ष है इसका वह दायां पक्ष के बराबर, यदि हम इनके पक्षों को बदल भी दें तो कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा। तो यह होता है हमारे जो रैखिक समीकरण। जो व्यंजक होते हैं, व्यंजकों में यह समता का चिन्ह नहीं होता है। अब हम आगे बढ़ते हैं, इसका कोई एक उदाहरण हल करते हैं, फिर हम सीधा प्रश्नावली को हल करेंगे। चलिए तो सबसे पहले हम उदाहरण नंबर एक देख लेते हैं। उदाहरण एक में क्या कहा गया है, देखिए इसमें लिखा है हल ज्ञात कीजिए। इसमें हमें क्या निकालना है, हल निकालना है। हल ज्ञात कीजिए जब हमें एक दो समीकरण दिया है दो एक्स ऋण तीन बराबर सात, यह कैसा समीकरण है, यह एक रैखिक समीकरण है। इसमें चर कितनी है, एक चर है, एक चर वाला रैखिक समीकरण है। इसको हमें हल करना है। दो एक्स ऋण तीन बराबर सात दिया है। चलिए तो हम इसको हल करते हैं। जैसे कि हमने यहाँ पर लिख लिया है, पहले उदाहरण लिखा है, उदाहरण हम कौन सा कर रहे हैं, एक पहला उदाहरण कर रहे हैं। इसमें लिखा है दो एक्स दो एक्स ऋण तीन बराबर सात दिए हैं। इसको हमें हल करना है। इसमें हमें क्या करना है, ऐसे सवालों में, ऐसे समीकरणों में हमें x का मान निकालना होता है। तो देखिए जो देखो इसको कैसे करेंगे, पूरी हम विधि को समझते हैं इसको हल करने की। देखो चरण फर्स्ट में क्या होता है, चरण फर्स्ट में क्या होता है देख लीजिए। हम क्या करेंगे, चरण फर्स्ट में दोनों पक्षों में, दोनों पक्षों में तीन को, जी ऋण तीन ही, इनको हमें जीरो बनाना है। तो क्या करना है पड़ेगा, यहाँ पर कितने ऋण तीन, यानी क्या करना पड़ेगा, दोनों में हम तीन जोड़ेंगे क्योंकि जब ही यह जीरो बनेगा। तो यहाँ पर हम लिखेंगे दोनों पक्षों में तीन जोड़ने पर, तीन को जोड़ने पर, तीन को जोड़िए दोनों पक्षों में, क्योंकि हम जो भी करेंगे तो हम ऐसा तो नहीं कि किसी एक पक्ष के साथ कर सकते हैं, हमें जो भी करना होगा, जो भी संख्या को जोड़ेंगे, घटाएंगे, गुणा करेंगे तो वह हम दोनों पक्षों में करेंगे। तो देखिए हमने बाएं पक्ष में, बाएं पक्ष और दाएं पक्ष दोनों में तीन को जोड़ेंगे। तो यहाँ पर जोड़ेंगे क्या होगा, दो एक्स ऋण तीन, ये तो हमने ज्यों का त्यों लिख लिया, फिर प्लस तीन, इसमें भी हम तीन को जोड़ेंगे तो सात प्लस तीन बनेगा। अब इसको आगे हल करते हैं। देखो ऋण तीन और प्लस तीन, धन के तीन और ऋण के तीन क्या बन जाएंगे, जीरो। तो यहाँ पर दो एक्स धन के जीरो हो जाएगा बराबर सात और तीन कितने हो जाएंगे, दस। अब जीरो का मतलब क्या है, कुछ नहीं, यानी क्या बचा यहाँ पर केवल दो एक्स, दो एक्स बराबर हो गया दस। ठीक, अब हम आगे बढ़ते हैं। तो अब चरण दो में क्या करेंगे, जो चरण एक हो गया, अब चरण दो में क्या करना है, अब यहाँ पर यहाँ से तीन तो हट गया, अब किसको हटाना है, दो को। तो आप बताइए कि दो को हटाना है तो किससे क्या करेंगे, अब इसमें क्या करेंगे, या तो हम दो का भाग लगा दें या फिर हम एक बटे दो से गुणा कर दें। चलिए तो हम इसमें दो का भाग लगाते हैं, तो वही लिखेंगे यहाँ पर फिर से दोनों पक्षों में, दोनों पक्षों में दो से भाग देने पर, या फिर क्या लिखेंगे आप, दोनों पक्षों में एक बटे दो से गुणा करने पर। हमने यहाँ पर लिखा दो से भाग देने पर। चलिए तो भाग दीजिए, इस वाले पक्ष में दो, दो से भाग दीजिए, दो एक्स बटे दो, भाग मतलब बटे बराबर, इसमें करेंगे दस बटे दो। अब कट रहे का कट रहे हैं, दो से दो एकम दो, दो एकम दो, यहाँ पर काटेंगे दो एकम दो, दो पंचे दस। एक्स की वैल्यू कितनी आ जाएगी, एक्स बराबर आएगा पाँच, एक्स बराबर आ जाएगा पाँच। यह हमारा आंसर हो जाएगा। तो आप समझ रहे हैं कि कैसे हल करना है। तो सबसे पहले हमें जो दिया गया था उदाहरण हमने वो लिखा। अब हमने उसमें देखा कि इस वाली संख्या को हमें क्या बनाना है, जीरो। जो अचल संख्या दिख रही है आपको, इसको हमें सबसे पहले जीरो बनाना है। अब जीरो यह कब बनेगा, देखो यहाँ पर हमने देखा कि यहाँ पर लिखा है ऋण तीन, ऋण तीन है, इसको जीरो बनाना है। तो क्या करेगा, हम तीन को जोड़ेंगे जब यह जीरो बनेगी। तो हमने दोनों पक्षों में क्या कर दिया, जोड़ दिया। अब समीकरण है तो इसमें हम एक पक्ष तो नहीं ले सकते, इसीलिए हमने दोनों पक्षों में लिया है। तो दो एक्स ऋण तीन प्लस तीन किए और फिर यहाँ पर भी प्लस तीन कर दिए।
अब देखो यहाँ पर ऋण तीन थे और प्लस तीन थे, तो तीन और ऋण तीन क्या हो जाएंगे, घट जाएंगे, तो यहाँ पर जीरो बचेगा, तो यहाँ पर क्या बचेगा, केवल दो एक्स, दो एक्स लिख दिए यहाँ पर। अब सात और तीन यहाँ पर जोड़ दिए, सात तीन कितने होते हैं, दस, दस लिख दिए। अब देखो यहाँ से हमें किसको हटाना है, दो को। यह हमारा चरण फर्स्ट है जो पूरा हुआ। अब चरण दो में देखेंगे, दो को क्या करेंगे, हटाएंगे। दो को कैसे हटाया हमने, यहाँ पर हमने दो से भाग देकर दोनों पक्षों में हमने दो से भाग दिया, दो से भाग दिया, दो से दो कट गए और दस में दो का भाग दिया तो दो पंचे दस, पाँच मिल गया, यानी एक्स की वैल्यू कितनी आ गई, पाँच। इस तरीके से आपको समीकरण को हल करना होता है। इसी तरह से आप उदाहरण दूसरा हल करेंगे, दूसरा भी इसी के समान है, फिर तीसरा भी आपको वैसा ही करना है। यहाँ पर ये देखिए ये लिखा है तीसरा, तीसरा में भी आपको वैसे ही करना है। अब हम आपको उदाहरण नंबर चौथा एक और बता दे रहे हैं, फिर इसके बाद हम सीधा प्रश्नावली को हल करेंगे। देखिए उदाहरण चौथा क्या है इसमें देख लीजिए। सबसे पहले हम इसको लिख लेते हैं, उदाहरण नंबर चौ-, चौथा, चौथा उदाहरण हमें हल करना है। क्या लिखा है देखो, हल कीजिए पंद्रह बटे चार, पंद्रह बटे चार ऋण के सात एक्स बराबर नौ, यह हमें लिखा है, इसको हमें हल करना है। अब बताइए कि इसमें हम किसका मान निकालेंगे, एक्स का। इसमें चर क्या है, चर है जो वह है एक्स, एक्स चर है, इसका हमें मान निकालना है। तो अब देखिए हमने आपको क्या बताया कि इसमें जो अचर संख्या देखिए उसको जीरो बनाना है। इसमें अचर क्या है, पंद्रह बटे चार, यह संख्या जो यह अचर है, इसको हमें जीरो बनाना है। तो क्या करेंगे, तो सबसे पहले हम इसको क्या करेंगे, दोनों पक्षों में पंद्रह बटे चार को घटाने पर दोनों पक्षों में हम क्या कर दें, चरण फर्स्ट में देखो, चरण फर्स्ट में क्या कर दें हम, दोनों पक्षों में पंद्रह बटे चार घटाने पर, या फिर ये कहें कि हम पंद्रह बटे चार का पक्षांतर कर दें, पंद्रह बटे चार का क्या कर दें पक्षांतर, या फिर वही वही चीज़ कहलाती है कि पंद्रह बटे चार को दोनों पक्षों में घटा दें या जोड़ दें, वही है पंद्रह बटे, यहाँ पर हम लिखेंगे सही भाषा में पक्षांतर करने पर, पक्षांतर कर देंगे तो क्या होगा, तो पंद्रह बटे चार इसको इस तरफ ले आएंगे तो बन जाएगा ऋण के पंद्रह बटे चार। यहाँ पर यही संख्या पर बचेंगे क्योंकि हम किसका पक्षांतर कर रहे हैं, पंद्रह बटे चार का। तो यहाँ पर क्या बचेगा, ऋण के सात एक्स बराबर यहाँ पर नौ है। अब इनका पक्षांतर हुआ यानी यह इस पक्ष में आएगी, तो ये अभी कैसे थी, प्लस में थी, अब यहाँ पर जाएंगे तो बन जाएंगी माइनस की, ऋण के बन जाएंगे तो ऋण के पंद्रह बटे चार। जब भी हम किसी संख्या का पक्षांतर करते हैं तो उसका चिन्ह बदल जाता है। यदि यहाँ पर माइनस का होता और इसका पक्षांतर करते तो यह संख्या प्लस की बन जाती है। अभी यहाँ कैसी संख्या थी, यह प्लस की थी, तो यहाँ पर आएगी तो यह माइनस की। तो अब हमें इनका पक्षांतर लेना है, तो यहाँ पर ऋण सात एक्स ज्यों के त्यों रहेंगे, और यहाँ पर इनका पक्षांतर करेंगे तो चार आएगा इनका एलसीएम। यहाँ पर एक चौके चार, चार के ऊपर नौ, नौ चौके छत्तीस, ऋण यहाँ पर चार एकम चार और ऊपर एक में गुणा करेंगे तो पंद्रह एकम पंद्रह आ जाएंगे। अब हमें छत्तीस में से पंद्रह को घटाना है। छत्तीस में पंद्रह घटेंगे कितने बचेगा, छत्तीस दो छः में से पाँच के बचे एक और फिर तीन में से एक जाएगा तो बचेगा दो, यानी इक्कीस बटे चार, इक्कीस बटे चार होगा। अब हम क्या करेंगे, आगे इसके आगे जो सात है इसको हटाएंगे, यानी हमें ऋण सात है जो इनमें से सात का हम पक्षांतर कर देंगे। तो यहाँ पर लिखेंगे सात का पक्षांतर करने पर, पक्षांतर करने पर ऋण सात का पक्षांतर कर देते हैं। देखिए ऋण सात का पक्षांतर करें तो यहाँ पर क्या बचेगा, केवल एक्स, और इक्कीस बटे चार थे, इक्कीस बटे चार पक्षांतर करेंगे तो यहाँ पर क्या भाग में चलेंगे जाएंगे, ऋण सात हैं जो भाग में चले। अभी यहाँ पर किस में थे, गुणा के, गुणा का जब पक्षांतर होता है तो भाई भाग में चले जाते हैं, तो यहाँ पर भाग में आ जाएंगे। अब इसको आगे हल करेंगे तो कितना हो जाएगा, एक्स बराबर अभी कितने थे इक्कीस बटे चार, और अभी जी कैसे भाग में है तो इनको गुणा में करेंगे तो कितना बनेगा, एक बटे ऋण के सात, ऋण सात बटे एक है, इनका उल्टी हो जाएगी संख्या, तो एक बटे ऋण सात कट जाएंगे, सात एक हम सात, सात तीन इक्कीस। क्या आएगा इसका आंसर, इसका आंसर आ जाएगा अपना ऋण के तीन बटे चार, ऋण तीन बटे चार है जो इसका हमारा आंसर आ जाएगा। एक्स बराबर कितना आएगा, एक्स बराबर ऋण तीन बटे चार, यह हमारा आंसर हो जाएगा। अब इसकी जांच कैसे करते हैं, आपको यदि देखना है कि हमारा जो आंसर निकला है वह सही है कि गलत, तो इसको आप जांच भी कर सकते हैं। इसकी कैसे जांच करेंगे, जो हमारी एक्स की वैल्यू आई है उसको हम जो हमें समीकरण दिया है उसमें रख देंगे। देखो जैसे हमने निकाला एक्स बराबर ऋण तीन बटे चार, इसको हम जांच करेंगे और इस समीकरण में रखेंगे। यदि हमारा जो बायां पक्ष है यानी left hand side L H S पक्ष है वह आर एच एस के बराबर हो जाए, तो देख लीजिए एक्स बराबर ऋण तीन बटे चार रखने पर क्या आता है। जैसे सबसे पहले पंद्रह बटे चार थे, इनको जो कितना लिखा ऋण सात, एक्स की वैल्यू कितनी रखेंगे ऋण के तीन बटे चार बराबर हमें कितनी चाहिए, आंसर हमें बराबर में नौ चाहिए। देखो रखेंगे तो इसको हल करेंगे पंद्रह बटे चार ज्यों कितने ऋण सात का इसमें गुणा करें दो, दो चिन्ह है, यहाँ पर ऋण और ऋण बन जाएगी धन, सात का तीन में गुणा सात तीन इक्कीस, इक्कीस बटे चार, यहाँ पर हमने चार को एलसीएम बराबर नौ है, चार का हम एलसीएम लेंगे तो यहाँ पर चार आएगा और पंद्रह और इक्कीस जोड़ देंगे, पंद्रह धन इक्कीस तो कितने हो जाएंगे, पंद्रह और इक्कीस होंगे, पाँच और एक छः और दो और एक तीन बचे चार, चार नौ छत्तीस बराबर कितने आ गए नौ बराबर नौ। क्या हुआ, एल एच एस बराबर आर एच आ गया, यानी एक्स बराबर ऋण तीन बटे चार के लिए हमारा जो आंसर है समीकरण वह सही है, सत्य हुआ। इसी तरह से आपको उदाहरण दो और तीन आपको देख लेनी है। फिर हम इसके बाद सीधी हम प्रश्नावली को हल करते हैं।
चलिए तो अब हम प्रश्नावली को हल करते हैं। आप सभी लोग प्रश्नावली को हल करने के लिए तैयार हो जाइए। तो सबसे पहले इसका हम पहला प्रश्न करते हैं। पहला प्रश्न क्या दिया गया है? एक्स ऋण दो बराबर सात, इसको हमें हल करना है। तो यह बिल्कुल सरल है, आपको इसको हल करते बन जाएगा। देखिए इसको कैसे हल करना है, वैसे ही करना है जैसे आपको हमने उदाहरण अभी समझाया था। तो देख लीजिए कैसे हल करेंगे। एक्स है, इसमें क्या है, अचर क्या है, ऋण दो, इसको हम पक्षांतर करेंगे। यहाँ पर लिखेंगे ऋण दो का पक्षांतर करने पर, ऋण दो का पक्षांतर करने पर पक्षांतर कर दीजिए। तो देखो यहाँ पर क्या बचेगा, एक्स, ऋण दो तो ऋण दो थे जो यहाँ पर आएंगे दूसरे पक्ष में जाएंगे तो यह कैसे बन जाएंगे, प्लस के सात प्लस दो, क्योंकि जब भी किसी संख्या का पक्षांतर होता है तो उसका चिन्ह पलट जाता है। तो ऋण दो थी, इनके पक्षांतर हुआ तो बन गए प्लस के दो। अब इनको जोड़ दीजिए, एक्स बराबर कितना होगा, सात और दो नौ, एक्स बराबर नौ, या जो हमारा आंसर आ जाएगा। अब आपसे आपको हमने बता ही दिया है कि इसकी जांच कैसे करते हैं, तो आप जांच भी कर सकते हैं। अब दूसरा सवाल देखते हैं। दूसरा सवाल क्या दिया है, देखिए दूसरा सवाल दिया है हमें बाय धन तीन बराबर दस। दूसरा सवाल क्या है, बाय धन तीन बराबर दस। इसमें हमें किसकी, अब एक्स तो दिया नहीं तो एक्स का मान निकालेंगे। अब इसमें चर का चर बदल दिया है, चर है जो बाय है, इसका हमें मान निकालना है, तो बाय का मान हम इसमें निकालेंगे। चलिए निकालते हैं। इसमें क्या करेंगे, कौन सी संख्या का पक्षांतर किया जाएगा, इसमें हम तीन का पक्षांतर करेंगे। यहाँ पर लिखेंगे हम तीन का पक्षांतर करने पर, तीन का पक्षांतर करने पर, तीन का पक्षांतर करेंगे। तो यहाँ पर देखो बाय रहेगा प्लस, प्लस नहीं, अब तीन का इनका पक्षांतर करेंगे तो यहाँ पर कुछ नहीं बचेगा, तो बराबर लिखेंगे दस, धन के तीन थे तो इनका पक्षांतर होगा तो आएगा ऋण का तीन, यानी माइनस के तीन आ जाएंगे। तो बाय बराबर दस में से तीन घटाइए, दस में से तीन घटेंगे तो आएगी सात, बाय की वैल्यू कितनी आ जाएगी सात, बाय बराबर या सात, हमारा आंसर सही होगा। अब हम अगला देखते हैं, तीसरा क्वेश्चन करते हैं। तीसरा क्वेश्चन में क्या दिया गया है, देखिए तीसरा क्वेश्चन, तीसरे में दिया गया है छः बराबर जेड धन दो। अब यहाँ पे चर बदल गए, चर का नाम क्या है, जेड, जेड है जो यह क्या है, यह एक चर है, इसका मान हमें निकालना है। तो अब हम इसको कैसा लिखेंगे, देखो इसको पहले हम इस तरह से लिख सकते हैं जेड धन दो बराबर छः, क्योंकि जो समीकरण है इनको हम बदल सकते हैं, क्योंकि इनका एल एच एस पक्ष है भाई आर एच एस के बराबर होता है, तो हम इनको बदल सकते हैं। अब हमें इसमें से किसका मान निकालना है, जेड का, तो जेड का मान निकालेंगे और पक्षांतर किसका करेंगे, दो का। तो यहाँ पर लिखेंगे दो का पक्षांतर करने पर, दो का पक्षांतर करने पर करिए, जल्दी से बताइए। जेड धन, धन के दो इनका पक्षांतर करेंगे तो यहाँ पर कुछ नहीं बचेगा, और इस तरफ आएंगे तो यहाँ हो जाएंगे माइनस की, यानी छः ऋण दो हो जाएंगे। तो देखो अब जेड बराबर छः में से दो घटाएंगे तो क्या आ जाएगा, छः में से दो घटाएंगे तो आएगा चार, यानी जेड का मान कितना आएगा चार, जेड बराबर कितना आ जाएगा चार। यह हमारा आंसर इसका हो जाएगा। इसी तरह से आपको अगला करना है। चलिए तो चौथा सवाल और देख लेते हैं।
चौथा सवाल क्या दिया गया है? चौथा सवाल है तीन बटे सात धन एक्स बराबर सत्रह बटे सात, इसको हल करना है। चलिए तो इसको हल करते हैं। अब यहाँ पर आपको देखना है चर, जिस पक्ष में चर होता है उसको देखना होता है। तो यहाँ पर जो संख्या दी है तीन बटे सात, अब हम इस संख्या का पक्षांतर करेंगे तो यहाँ पर लिख दीजिए तीन बटे सात का पक्षांतर करने पर, तीन बटे सात का पक्षांतर करने पर करिए। तो यहाँ पर क्या बचेगा, केवल यहाँ पर एक्स बचेगा, क्योंकि इस संख्या को तो हम पूरी संख्या का इसका पक्षांतर करेंगे। तो एक्स बराबर ये संख्या लिखेंगे सत्रह बटे सात ऋण, क्योंकि यह संख्या कैसी थी प्लस की, तो यहाँ पर कौन सा चिन्ह आएगा माइनस का, तीन बटे सात घटाइए। जब इसको घटाएंगे तो क्या सात कॉमन है दोनों में, सात एलसीएम आ जाएगा, सत्रह में से तीन घटा दीजिए, सत्रह में से तीन घटाएंगे कितना आएगा, सत्रह में से तीन घटाएंगे तो आ जाएगा चौदह, सत्रह में तीन घटाएंगे तो आएगा चौदह, चौदह बटे सात, एक्स बराबर आ गया चौदह बटे सात। अब देखिए यह संख्या कट रही कि नहीं, कट रही है, किससे कटेगी, सात से, सात एकम सात, सात दूनी चौदह, यानी एक्स का वैल्यू कितनी आ जाएगी दो, एक्स का मान है जो दो आ जाएगा। यह हमारा आंसर हो जाएगा इस वाले सवाल का। फिर हम अगला क्वेश्चन देखते हैं। आप एक बार इन सवालों को हल करें, आपसे ये क्वेश्चन है जो बिल्कुल बने लेंगे, बहुत आसान है। फिर हम पांचवा क्वेश्चन करते हैं। पांचवा क्वेश्चन देख लीजिए क्या दिया है इसमें। पांचवा क्वेश्चन क्या दिया है, छः एक्स बराबर बारह, छः एक्स बराबर कितने दिया है बारह, इसको हल करना है। देखो अब यहाँ पर कोई संख्या नहीं दी, इसमें केवल छः का छः दिया है। यहाँ पर हमें किसका मान निकालना है, एक्स का, तो यहाँ पर लिखेंगे छः का पक्षांतर करने पर, छः का पक्षांतर करने पर इसको हल करेंगे। चलिए देखो छः का पक्षांतर करिए तो एक्स बराबर क्या आ जाएगा बारह बटे छः, क्योंकि अभी ये जो छः हैं जो कैसे हैं गुणा में है, छः गुणित एक्स है, तो गुणा का जब पक्षांतर होता है तो वह भाग में जाते हैं, यानी बारह बटे छः हो जाएंगे। इसको हल करेंगे तो देखो एक्स बराबर काटिए, यह किससे कटेगा, दो से भी कट जाएगा, तीन से भी कट जाएगा और छः से भी कटेगा। आप जिस संख्या से काटें काट सकते हैं। देखिए हम यहाँ से छः से काट रहे हैं, छः एकम छः, छः दूनी बारह, कितनी बार कटा दो बार, तो यह दो हमारा आंसर हो जाएगा, एक्स बराबर दो। इसी तरह से आप अगला क्वेश्चन करिए छठवां, छठवां देख लेते हैं एक बार। छठवां सवाल क्या दिया है, छठवां टी बटे पाँच बराबर दस, टी बटे पाँच बराबर दस, यह क्वेश्चन इसको आपको हल करना, करिए हल। यहाँ पर कितने लिखी हैं, पाँच लिखी हैं, टी बटे पाँच बराबर दस। तो यहाँ पर किसका पक्षांतर होगा, पाँच का। अभी कैसे हैं ये पाँच में, जब भी किसी संख्या का, यहाँ पर लिखिए आप पहले पाँच का पक्षांतर करने पर, पक्षांतर करने पर अब देखिए, जब भी किसी कोई संख्या यदि प्लस की होती है उसका पक्षांतर करते हैं तो वह बन जाती है माइनस में, और यदि माइनस की हो तो वह बनती है प्लस में। गुणा की संख्या है और उसका पक्षांतर करेंगे तो वह भाग में जाएगी और भाग वाली गुणा में। तो अब देखिए यहाँ पर जो संख्या मिल रही है वह कैसी है, पाँच, जो एक पाँच है जो यह कैसी है, भाग में, इसका हमें पक्षांतर करना है। तो यह कई संख्या है जो इसका पक्षांतर होगा तो यह गुणा में चली जाएगी, यानी टी बराबर क्या आ जाएगा, दस गुणित पाँच। इतना आपको याद रखना है कि जब पाँच का पक्षांतर होगा तो यह यहाँ पर जाएगी, जब यह गुणा में होगी तो टी बराबर कितना आ जाएगा, दस गुणित पाँच। अब देखिए टी का गुणा दस का गुणा पाँच बार पड़ेगी या फिर पाँच का गुणा दस बार, पदम पचास, यहाँ पर पचास आ जाएगी। आंसर टी का मान कितना आ गया, पचास। यह हमारा आंसर हो जाएगा। इस तरह से आपको प्रश्नों को हल करना है। इसी तरह से आप प्रश्न आगे भी हल करेंगे। आप पहले इतने प्रश्नों के हम प्रश्नों को हल करिए, इनका प्रैक्टिस करिए, ताकि आपसे जो प्रश्न है जो और अच्छे से हल करते बनने लगें। फिर इसके आगे हम अगले वीडियो में हल करेंगे। यदि आपको वीडियो अच्छा लगे, पसंद आ रहा है वो, तो चैनल को लाइक कर दें और अपने दोस्तों तक वीडियो को शेयर करें।